सभी समूह की महिलाओं को मेरे तरफ से नमस्कार। आप सभी को Prerana tv Channel के तरफ से भी नमस्कार। आप सभी से विनम्र निवेदन है कि हमारे Prerana tv Channel को सब्सक्राइब करें। जी हाँ दीदी, प्लीज़ आप लोग सब्सक्राइब नहीं कर रही हैं, क्या बात है दीदी। आप लोग please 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 Prerana TV channel को सब्सक्राइब करिए और नई नई जानकारियाँ प्राप्त करिए। जी हाँ, स्वयं सहायता समूह से जुड़ी हर प्रकार की जानकारियाँ यहाँ उपलब्ध हैं। आपके समूह में हो रही अगर कोई दिक्कत दिक्कत तो दीदी हमसे कॉल कर सकती हैं। जी हाँ, हमारा नंबर नोट कर लीजिए, six three eight seven eight seven seven six six two. जी है हमारा मोबाइल नंबर, व्हाट्सएप नंबर दोनों है। आप मैसेज भी कर सकती हैं और कॉल भी कर सकती हैं। अगर आपके समूह में कोई हो रही है दिक्कत, आप उसका समाधान नहीं मिल रहा है तो हमसे बात कर सकती हैं। तो चलिए दीदी, ज़्यादा नहीं बात करूँगी, मेन टॉपिक की तरफ आती हूँ। आप सभी से एक बार फिर कहती हूँ, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए। समूह की बैठकों में, ग्राम संगठन की बैठक में, सी एल एफ की बैठक में आप जाएं और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर आप किसी ब्लॉग से जुड़ी हैं तो हमारे ब्लॉग के थ्रू ग्रुप में नंबर ऐड कर लीजिए। तो चलिए दीदी, ज़्यादा नहीं बात करूँगी, मेन टॉपिक की तरफ आती हूँ। P M E G P scheme क्या है? pradhaanamantri rojagaar srijan yojana 2021 क्या है? P M E G P scheme क्या है? पूरी जानकारी। 10 लाख से 25 लाख तक का लोन 35% तक की सब्सिडी के साथ। आप भी इस योजना का लाभ उठाएं। P M E G P योजना को केंद्र सरकार द्वारा देश एक बेरोजगार युवाओं को रोजगार के अवसर प्रदान करने के लिए रोजगार शुरू की गई है। इस योजना के अंतर्गत देश के बेरोजगार युवाओं को अपना खुद का रोजगार शुरू करने के लिए दस दस लाख रुपए से लेकर 25 लाख रुपए तक का लोन मुहैया कराया जाएगा। इस योजना का लाभ देश एक ग्रामीण और शहरी दोनों क्षेत्रों के युवा उठा सकते हैं। जी हाँ, P M E G P scheme 2021 के तहत अधिक से अधिक लोगों को लोन देने पर केंद्र सरकार का फोकस है। दीदी जी, आज हम आपको इस वीडियो के माध्यम से योजना से जुड़ी सारी जानकारी जैसे आवेदन प्रक्रिया, दस्तावेज, पात्रता आदि प्रदान करने जा रहे हैं। हमारे वीडियो को अंत तक देखें, पूरी जानकारी लें।
सबसे पहले दीदी आपको करना क्या है, P M E G P loan search कर लीजिए 2021 में का। इस योजना के तहत देश के जो इच्छुक लाभार्थी अपना रोजगार आरंभ करने के लिए केंद्र सरकार द्वारा लोन प्राप्त करना चाहते हैं तो उन्हें P M E G P loan search करना चाहिए। 2021 के तहत आवेदन करना होगा, तभी वह इस योजना के अंतर्गत लाभ प्राप्त कर सकते हैं। इस योजना के तहत आवेदन करने वाले आयोग, जी हाँ, आवेदन करने वाले आवेदक की आयु 18 वर्ष से अधिक होनी चाहिए। वह अपना खुद का रोजगार शुरू कर सकते हैं। सोसाइटी पंजीकरण अधिनियम 1860 के तहत पंजीकृत किसी भी संस्था को P M E G P के तहत सहायता के लिए पात्र माना जा सकता है। अगर कोई व्यक्ति P M E G P योजना 2021 के तहत लोन लेते हैं तो आपको अपने वर्ग के अनुसार लोन की राशि पर सब्सिडी भी दी जाएगी। सबसे पहले दीदी आपको उद्योग के आधार पर दिया जाता है, जैसे pradhanmantri rojagaar srijan karykram योजना में दी जाने वाली सब्सिडी किस प्रकार है, इसको आप अच्छे से पहले जानिए। इस योजना के अंतर्गत ओपन कैटेगरी के बेरोजगार युवाओं को ग्रामीण विभाग में उद्योग शुरू करने के लिए दीदी 25% सब्सिडी दी जाएगी और शहरी विभाग में उद्योग शुरू करने के लिए 15% सब्सिडी दी जाएगी और इसमें आपको 10% पैसा खुद को ही देना होगा। जी हाँ दीदी, आपको 10% पैसा खुद का लगाना होगा। स्पेशल कैटेगरी, जी हाँ, इसको भी जानिए, OBC, SC, ST, OBC, ex serviceman के व्यक्ति को ग्रामीण विभाग में उद्योग शुरू करने के लिए 35%, जी हाँ, जहाँ तक आप जानती हैं स्वयं सहायता समूह की महिलाएं ग्रामीण ही से ही जुड़ी हैं, ये आप लोग के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद है। अगर आपके घर में कोई भी भैया हो या अंकल हो जो ये इस काम को करना चाहते हो, कर सकते हैं। उद्योग शुरू करने के लिए दीदी 35% सब्सिडी दी जाएगी और शहरी विभाग में उद्योग आरंभ करने के लिए पच्चीस प्रतिशत सब्सिडी दी जाएगी और इसमें आपको पाँच प्रतिशत पैसा खुद को ही देना होगा। जी हाँ, अपना खुद का भी पैसा लगाना होगा। P M E G P योजना का उद्देश्य क्या है, पहले ये जानते हैं। जैसे कि आप सभी लोग जानती हैं दीदी, ग्रामीण तथा शहरी क्षेत्रों में बेरोजगारी की समस्या बहुत आम है, बहुत अधिक भी है। इसी बात को ध्यान में रखते हुए सरकार द्वारा P M E G P योजना का आरंभ किया गया है। इस योजना के मुख्य उद्देश्य ग्रामीण तथा शहरी क्षेत्र के बेरोजगार नागरिकों को रोजगार के अवसर प्रदान करना है। इस योजना के अंतर्गत उन सभी बेरोजगार नागरिकों को ऋण प्रदान किया जाएगा जो अपना रोजगार स्थापित करना चाहते हैं। इसी योजना के माध्यम से बेरोजगारी दर में गिरावट आएगी तथा देश के नागरिक आत्मनिर्भर बनेंगे। P M E G P योजना 2021 के लाभ। जी दीदी, आपको लाभ भी जानना बहुत आवश्यकता है, आप इसको भी जानिए। देश के बेरोजगार युवाओं को इस योजना के तहत अपना खुद का उद्योग रोजगार शुरू करने के लिए केंद्र सरकार की तरफ से 10 लाख से लेकर 25 लाख रुपए तक लोन प्रदान किया जाएगा। इस योजना के तहत देश के एक बेरोजगार युवाओं को उन्नति, जाति और इलाकों के अनुसार सब्सिडी भी प्रदान की जाएगी। pradhaanamantri rojagaar srijan karykram योजना 2021 के अंतर्गत देश के शहरी और ग्रामीण दोनों क्षेत्रों के बेरोजगार युवाओं को लोन मुहैया कराया जाएगा। शहरी इलाके में P M E G P के लिए नोडल एजेंसी, ये ध्यान दे दीदी आप लोग, शहरी इलाके में P M E G P के लिए नोडल एजेंसी जिला उद्योग केंद्र डी I C, जी हाँ याद कर लें डी I C है। जबकि ग्रामीण इलाकों में इसके लिए खादी एवं ग्रामोद्योग बोर्ड के वी आई सी से संपर्क किया जा सकता है। आप लोग यहीं पे दीदी संपर्क करिए, आप लोग का काम जल्दी से हो जाएगा। इस योजना का लाभ सिर्फ उन बेरोजगार युवाओं को प्रदान किया जाएगा जो स्वयं का रोजगार शुरू करना चाहते हैं। तो आप सभी दीदियों से अनुरोध है कि अगर आपके घर में कोई बेटे बैठे हैं या हस्बैंड बैठे हैं या कोई अंकल बैठे हैं जो इस काम को करना चाहते हैं, खुद का व्यवसाय, जी हाँ जैसे कहा गया खुद का बिजनेस, इस तरह दीदी खुद का व्यवसाय चालू करेंगे तो ही इसका लाभ उठा सकेंगे। और दीदी आप लोग को तो स्वयं सहायता समूह से योजनाएँ के द्वारा सी I F धनराशि, आर एफ धनराशि और सी सी एल कराई दिया जा रहा है। आप लोग दीदी खुद का अपना रोजगार करने के लिए सी I F धन का उपयोग कर सकती हैं, सी सी एल धन का उपयोग कर सकती हैं। उससे ऋण लेकर आप अपना खुद का रोजगार करिए। जी हाँ, भैया अलग कमाएं और आप लोग अलग कमाएं। जब सभी लोग घर में कमाएंगे तभी इस गरीबी से उठा जा सकता है, क्योंकि महंगाई बढ़ी जा रही है और गरीबी भी उसी तरह बढ़ी जा रही है। गरीबी को हटाने के लिए मेहनत करना पड़ेगा, सभी को काम करना पड़ेगा, तभी खर्च मेंटेनेंस हो पाएंगे। तो चलिए दीदी, आज की वीडियो में बस इतना ही। धन्यवाद। प्लीज़ दीदी, आप लोग से एक अनुरोध और है कि सब्सक्राइब करिए दीदी, और भी दीदियों से हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, क्योंकि आपके सब्सक्राइब करने से ही मेरा मनोबल बढ़ता है, मुझे वीडियो बनाने का मन करता है। तो चलिए दीदी, आज की वीडियो में इतना ही। धन्यवाद।